दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में और रुख करते हैं बिहार की तरफ। दोस्तों, एक बड़ी खबर आ रही है, तो बहुत सारे छात्र इससे का सवाल पूछ रहे थे कि ये जो स्पेशल स्कूल टीचर का सर रिजल्ट आएगा या नहीं आएगा। तो देखिए, इंपॉर्टेंट अपडेट आ चुका है। आप सभी छात्र जिन्होंने इसका एग्ज़ाम दिया था जिस कैटेगरी में, जैसे बहुत सारे लोग जो है यहाँ पे सेरेब्रल पैल्सी के लिए दिया था एग्ज़ाम, या ब्लाइंडनेस के लिए, या हियरिंग इम्पेयरमेंट के लिए, या लो विज़न के लिए, हर एक सेक्शन के हर एक कैटेगरी का जो है रिजल्ट दे दिया गया है। साथ ही साथ आपका डिस्ट्रिक्ट एलोकेशन लिस्ट भी दे दिया गया है। तो आप लोग यहाँ से चेक कर सकते हैं अपने रिजल्ट्स को डाउनलोड करके। सपोज मान लीजिए कि आपने ब्लाइंडनेस वाला डाउनलोड किया, उसका CUT OFF देख लीजिएगा और अपना डिस्ट्रिक्ट एलोकेशन लिस्ट देख लीजिएगा जिन लोगों का यहाँ पर रिजल्ट हुआ है। तो ये स्पेशल स्कूल टीचर क्या है, तो जो लोग यहाँ पर जो है वैसे अभ्यर्थियों को जो कि पीएच कैटेगरी से संबंधित हैं उनको पढ़ाने के लिए यहाँ पर उनको रिक्रूट किया गया था। अभी आपको बता दें कि बिहार एस टी ई टी 2023 में भी इनका एग्ज़ाम लिया गया और अभी फिलहाल आपको बता दें कि बिहार एस टी ई टी के जरिए ही 2024 में कुछ और फॉर्म निकाले गए हैं 1700 कुछ पोस्ट के लिए। तो उसके लिए कल लास्ट डेट है फॉर्म फीस पेमेंट करके यहाँ पे सबमिट करने का, तो वो काम भी कर लीजिएगा। BPSC TRE third में ये काम आएगा। चलिए, अब सबसे इम्पोर्टेंट जिसका इंतज़ार छात्रों को था यहाँ पर कि सर वन टू फाइव का कब तक रिजल्ट देगा, तो देखिए दे दिया गया है रिजल्ट वन टू फाइव का एजुकेशन डिपार्टमेंट का, उर्दू से जो छात्र किए थे उनका और बांग्ला से जो छात्र किए थे वन टू फाइव में उनका। साथ ही साथ यहाँ पे जो S C S T department से भी दो सौ छिहत्तर कुल पोस्ट थे तो उनका भी रिजल्ट यहाँ पे दे दिया गया है वन टू फाइव में जनरल का। जो छात्र B C E B C welfare department के लिए अप्लाई किए थे क्लास नाइन टू टेन के लिए मैथमेटिक्स में, उनका भी रिजल्ट दे दिया गया है। क्लास सिक्स टू एट की अगर हम बात करें यहाँ पे, तो जो भी B C E B C department से जो है छात्र अप्लाई किए थे तो उनका भी रिजल्ट दे दिया गया है। अब जब इनकी रिजल्ट डाउनलोड करेंगे आप लोग एक एक करके, इनका CUT OFF भी देखेंगे और साथ ही साथ डिस्ट्रिक्ट अलोकेशन लिस्ट भी दे दिया गया है। तो ये सारी जानकारियाँ यहाँ पे मैं आपको दे रहा हूँ। आज सुबह भी आप लोग को कुछ रिजल्ट दिए गए हैं, जैसे कि अरेबिक का है, बिजनेस स्टडी का है, मैथमेटिक्स नाइन टू टेंथ में जो भी छात्र एजुकेशन और एस सी एस टी के लिए अप्लाई किए थे। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, एजुकेशन डिपार्टमेंट में मैथमेटिक्स के लिए अलग से फिर यहाँ पे रिजल्ट दिया गया है। और यहाँ पे जो छात्र कंप्यूटर के लिए अप्लाई किए थे क्लास नाइन टू टेन में, अब ये जो है सिर्फ और सिर्फ इस डिपार्टमेंट के लिए वैकेंसी निकली थी कंप्यूटर शिक्षक के लिए, ठीक है, कंप्यूटर साइंस नहीं है ये, कंप्यूटर शिक्षक के लिए निकली थी। तो इनका भी रिजल्ट दे दिया गया, इनका भी CUT OFF दे दिया गया। और यहाँ पे मैं अभी जो है आपको जन जो वन टू फाइव का एजुकेशन डिपार्टमेंट का रिजल्ट दिखलाने वाला हूँ और इसमें क्या कट ऑफ गया, चूँकि ये इंतज़ार था छात्रों का और यहाँ पर करीब एक हज़ार अट्ठासी सीट था, तो एक हज़ार अट्ठासी सीट था और प्लस यहाँ पे आ, कुछ सीटें और जोड़ी गई थी, जैसे कि एससी फीमेल में कुछ सीटें थी यहाँ पर जो कि यहाँ पर दी गई थी, करीब बत्तीस सौ के आसपास की सीटें थी। तो कुल मिला के जनरल की बात करूँगा तो अट्ठारह सौ सैंतीस का रिजल्ट हुआ यहाँ पे और ये नाम आप लोग चेक कर सकते हैं यहाँ पे, है ना। और फिर नीचे आप आएंगे तो नीचे इनका CUT OFF भी दिया गया है, कैटेगरी वाइज ये आपका रिजल्ट है। रोल नंबर डालिए या नाम डालिए, चेक कर लीजिएगा, यहाँ से ये आपका रीचेक हो जाएगा। अब यहाँ पे जो आप लोग का रिजल्ट दिया गया है, ये रिजल्ट दिया गया है एक सौ पचास नंबर पे, माफ़ करेंगे एक सौ पचास नंबर पे दिया गया है ये, ठीक है। एक सौ पचास पे जहाँ पे आपका तीस नंबर जो है लैंग्वेज पेपर से और एक सौ बीस नंबर जो है आपके जनरल पेपर का मार्क्स दिया जाएगा। तीस नंबर जो होगा ये आपका क्वालिफाइंग CUT OFF को निर्धारित करके अगर टाई ब्रेकर होता है कहीं तो ये वहाँ पे आपको डिसाइडेबल किया जाएगा इससे कि किसका सिलेक्शन किसको प्रायोरिटी दिया जाए। ये आपको जानकारी यहाँ से होगी ही, इसके बारे में हमने आपको पहले भी बताया था। लेकिन अब थोड़ा सा यहाँ पे CUT OFF पे आते हैं। CUT OFF देखिएगा तो थोड़ा सा दिमाग तो हिल ही जाएगा, क्योंकि ये CUT OFF ही इस तरह का दिया हुआ है। ज़रा नीचे आते हैं हम, यहाँ पे टोटल पैंसठ पेजों में यहाँ पर जो आप लोग का रिजल्ट दिया गया है, अट्ठारह सौ से भी ज़्यादा छात्रों का यहाँ सिलेक्शन हुआ है। और ये CUT OFF देखिएगा एट्टी नाइन गया है, चूँकि यहाँ पे जनरल कैटेगरी को लेकर नब्बे जाने की संभावनाएं बताई जा रही थी कि नब्बे के आसपास जो है पीआरटी में आपका CUT OFF जा सकता है। अप्रोक्स वही CUT OFF है यहाँ पे। जनरल फीमेल की भी यही CUT OFF है। इसके पीछे क्या कारण है और ये पार्ट वन क्यों दिया गया? तो पार्ट वन इसलिए दिया गया है क्योंकि पार्ट वन में आपका लैंग्वेज का पेपर है, ये ध्यान रखिएगा। और इसमें से जो है छात्र हाईएस्ट नंबर लेकर आए हैं जनरल में उन्नीस है, फीमेल में भी उन्नीस है, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। लेकिन ये CUT OFF का जो है मामला आपको वहाँ पे फ़ायदा करेगा जब टाई ब्रेकर होगा। तो नाइन एट्टी नाइन गया है अप्रोक्स यहाँ पे आपका जनरल का CUT OFF मेल और फीमेल में। ई डब्ल्यू एस में तो यहाँ पे जगह ही नहीं था, सीट ही नहीं था, ये लोग आगे जनरल में ही फाइट किए हैं लोग। एस सी वाले छात्र मेल भी अगर मैं बात करूँ तो ठीक, लेकिन एस सी फीमेल में जो है ना करीब बत्तीस सौ का सीट था लगभग, तो वहाँ पे CUT OFF भी बहुत कम गया है, मात्र थर्टी नाइन CUT OFF गया है। अब यहाँ पे देख सकते हैं CUT OFF का सिनारियो आप लोग। एससी फीमेल में अगर जनरल की बात करूँ तो एक हज़ार अट्ठासी सीट था और यहाँ पे बात करूँ तो लगभग बत्तीस सौ के आसपास की सीट थी।
बत्तीस सौ जहाँ सीट थी वहाँ पे कट ऑफ बिल्कुल गिर गया है नीचे। और यहाँ पे एसटी फीमेल की भी बात करूँ तो चूँकि इनको भी यहाँ पे मौका दिया गया था इस आरक्षण का लाभ उठाने के लिए, तो उनचालीस इनका भी यहाँ पे कट ऑफ गया है दोनों एससी और एससी एसटी फीमेल को लेकर। बाकी लोगों का यहाँ पे जो है कट ऑफ नहीं दिया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे। और पीएच कैटेगरी के जो छात्र हैं जो कि यहाँ पे इनको 81 गया है और 39 डिजेबल डीडी को लिए गया है और डिजेबल ओएच के लिए नहीं दिया गया है, डिजेबल एमडी के लिए यहाँ पे 39 दिया गया, ग्रैंडसन का नहीं दिया गया है, बीसीएल का नहीं है, बीसी का नहीं है और यहाँ पे ईबीसी और ईबीसी फीमेल का नहीं है। तो ये कट ऑफ दिया गया है। यहाँ पे इस CUT OFF को जो पार कर रहे हैं वो छात्रों का सिलेक्शन हुआ यहाँ पे। अब थोड़ा सा उर्दू में भी हम लोग यहाँ पे चेक करते हैं तो उर्दू का भी रिजल्ट देखते हैं, चूँकि उर्दू के लिए भी बहुत सारे छात्र यहाँ पे एग्ज़ाम दिए हुए थे। तो 1320 लोगों का सिलेक्शन हुआ है वन टू फाइव में उर्दू को पढ़ाने को लेकर। अब यहाँ पे देखिएगा तो टोटल जो पेज है आपका रिजल्ट का ये 48 दिया गया है, पर हमें CUT OFF से मतलब है थोड़ा, तो CUT OFF देखते हैं। आइए यहाँ पे अगर मैं बात करूँ उर्दू में भी तो ये CUT OFF को मैं हाई कहूँगा 77, ठीक है, और 79 फीमेल में गया है जनरल में। ईडब्ल्यूएस की बात करेंगे तो कोई CUT OFF नहीं दिया गया है। एससी की बात करूँगा यहाँ पे, चूँकि यहाँ पे सीटें थी तो 43 रखा गया है और एससी फीमेल में 45 दिया गया है। वहीं पे मैं बात करूँ ईबीसी फीमेल का तो 39 CUT OFF गया है। और यहाँ पे बीसी कैटेगरी की मैं बात करूँ उर्दू में तो 60 CUT OFF गया है। तो इनके लिए जो मेल कैटेगरी में है छात्र, ये CUT OFF हाई माना जाएगा। लगभग ये बताया जा रहा था कि 50-55 के आसपास इनका जाएगा उर्दू में, बट ये 60 गया है। बीसी फीमेल में उनचालीस है, बिल्कुल सही CUT OFF है। बाकी कैटेगरीज का आप लोग चेक कर सकते हैं यहाँ पे जिस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं। तो ये उर्दू का हो गया दोस्तों CUT OFF. और देखिएगा यहाँ पे बंगला का भी रिजल्ट दे दिया गया है और साथ ही साथ देखिए आपका एलोकेशन लिस्ट भी दिया गया है, तो उसको भी आप लोग थोड़ा सा डाउनलोड करके देख लीजिएगा। अब बंगला में पीआरटी की मैं बात करूं तो पीआरटी में 30 छात्रों का सिलेक्शन हुआ है। नाम चेक कर सकते हैं आप लोग यहाँ पे, जो भी लोग एग्ज़ाम दिए थे, है ना, 30 लोगों का यहाँ पे फाइनल सिलेक्शन हुआ है। और ये उनका CUT OFF है, इनका भी CUT OFF काफ़ी हाई गया है क्योंकि सीट कम थी एक्चुअली यहाँ पे, तो बानवे गया है हाईएस्ट CUT OFF इनका। जी हाँ, ये CUT OFF जो है आपका 150 में गया है, इस बात का ध्यान रखिए। सबका जो है प्राइमरी वालों का 150 में ही CUT OFF तैयार किया गया है, इस बात का ध्यान रखिएगा। बट जो CUT OFF का मेरिट बना होगा वो 120 पे ही बना होगा। 30 नंबर तो क्वालिफाइंग है, इसका मार्क्स शायद जोड़ा भी ना जाएगा। एससी की बात करूँ तो चौवन गया है, एससी फीमेल में चौवालीस गया है। एस बीबीसी की बात करूँ तो बासठ है, वहीं ईबीसी फीमेल की बात करूँ तो चालीस है।
बीसी में हम बात करें तो पचपन है और बीसी फीमेल की बात करें तो उनचालीस है। ये आपका जो है कट ऑफ सिनारियो दिया गया है। तब आप लोग यहाँ पे एक एक करके सारी चीज़ें चेक भी कर सकते हैं। ओके, अब और भी किसी क्लास का अगर आपको चेक करना है तो यहाँ से रीचेक कर सकते हैं। तो ओवरऑल यहाँ पे अभी देखेंगे तो लगभग लगभग सभी का रिजल्ट दे दिया गया है और साथ में डिस्ट्रिक्ट एलोकेशन लिस्ट भी दिए गए हैं। तो आप वहाँ से क्लिक करके अपने एलोकेशन लिस्ट के ज़रिए अपना डिस्ट्रिक्ट चेक कर सकते हैं, है ना। और जब भी आपका जो है यहाँ पर सफल उम्मीदवारों का जो डीवी करवाया जाएगा, उसी ज़िले में जाके अपने डिस्ट्रिक्ट कार्यालय, मतलब जहाँ पे आपका शिक्षा पदाधिकारी का ऑफिस है, वहाँ पे आपको रिपोर्ट करना है। और ये सारी जानकारी आप अपने जिला के वेबसाइट पे भी देख सकते हैं, जिस जिला में आपको जाना है। जैसे कि मान लीजिए कि इनको कटिहार जाना है, तो कटिहार में जो भी डीईओ ऑफिस है या परामर्श केंद्र है, वहाँ पता कीजिए और वहाँ पे आप सीधे अपने सारे वो डॉक्यूमेंट्स के साथ चले जाइए। डॉक्यूमेंट्स का लिस्ट हमने आपको बता के रखा हुआ है। और यहाँ पे चूँकि देखिए पीआरटी की बात है तो एक बार डॉक्यूमेंट्स में आपको याद दिला दूँ और इन शॉर्ट की बात करूँ तो टेंथ का, ट्वेल्थ का, ये तो मार्कशीट आपको चाहिए ही चाहिए। और साथ में चूँकि यहाँ पे देखिए डीएलएड वालों अपने अप्लाई किया था, तो डीएलएड वाले छात्र अपना सर्टिफिकेट रख लेंगे। क्योंकि यहाँ से बीएड बाहर है, एनआईओएस डीएलएड बाहर है, ठीक है। तो यहाँ से जो भी छात्र आएंगे वो जनरल डीएलएड वाले आएंगे। तो ये सर्टिफिकेट तीन आपका तो लगना ही लगना है, जिस बेस पे आपने को ने आवेदन किया था। आधार कार्ड जो कि मोबाइल कार्ड, मोबाइल नंबर से आपका लिंक हो, वही मोबाइल नंबर जो कि आपने यहाँ पे डाला है अपने फॉर्म भरते समय, इस बात का ध्यान रखिएगा। ओटीपी आएगा इस पर तो ही आपका जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराया जाएगा या काउंसलिंग होगी आपकी, तो ये ज़रूरी है यहाँ पे। अच्छा, उसके अलावा आपका जितना भी डाउनलोड किया हुआ फ़ोटो है, है ना, ध्यान रखिएगा, जितना भी आपने अपलोड किया था फॉर्म भरते समय डॉक्यूमेंट, उसका डाउनलोड कर लीजिएगा, जिस पे कि वाटर मार्क लगा होगा और वो वाटर मार्क वाला कॉपी जो है वो आपको लेके जाना है। कहाँ लेके जाना है? तो लेके जाना है अपने डीईओ के पास, वहाँ पे आपका वेरिफिकेशन वगैरह कराया कराया जाएगा जिस जिला में आपको आवंटन किया गया है। बाकी मैंने डॉक्यूमेंट के ऊपर वीडियोस बनाए हैं, आप लोग उसको रीचेक जरूर कर लीजिएगा। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में तो इतना ही है, और कोई भी अगर आपके डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। जय हिंद।